टाटा पंद्रह बारह एल बहुत सारे आपके मन में क्वेश्चंस हो गए कि गाड़ी ये कैसी है, कैसी सर्विस है और क्या इसका प्राइस टैग रहता है, ऑन रोड पर अपने को कितने की पड़ जाती है। तो इन सारे सवालों के जवाब मैं आज आपको देने वाला हूँ और इस गाड़ी का पूरा फुल डिटेल रिव्यू भी आपको करने वाला हूँ। जल्दी से करते हैं वीडियो शुरुआत। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है जसपाल सिंह और मैं आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूँ हमारे YouTube channel Gill truck body Samana पर। आज हम बात करने वाले हैं टाटा LPT 1512 के बारे में। 1512 में सबसे जो बढ़िया बात है वो है इसका जी बी डब्ल्यू सोलह जीरो बीस का जी बी डब्ल्यू अपने को यहाँ पर ये गाड़ी टाटा की देती है। उसके बाद इसकी आती पेलोड कैपेसिटी। पेलोड कैपेसिटी दो तरह की वेरिएंट में अपने को मिल जाती है। अगर आप गाड़ी लेती हो 20 foot full high deck body के साथ में तो आपको पेलोड कैपेसिटी मिल जाती है 10 टन 300 केजी की। अगर हम 22 फीट वाली लेते हैं, लंबी गाड़ी लेते हैं, तो पेलोड कम हो जाता है, वो 10 टन की कैपेसिटी का रह जाता है। और यहाँ पर डे कैबिन अपने को मिल जाता है, फुली मेटेलिक कैबिन है, कोई भी पार्ट इसका यहाँ पर प्लास्टिक का नहीं बना हुआ। और वाइपर ब्लेड यहाँ पर दो वाइपर ब्लेड है, वाटर जेट्स के साथ है। प्रॉक्सिमिटी मिरर है यहाँ पर, ब्लाइंड स्पॉट आपको पूरे अच्छी तरह से कवर करता है। ड्राइवर सीट पर आप बैठकर पूरा व्यू आप यहाँ पर देख सकते हो। आपकी यहाँ पर जो ब्लाइंड स्पॉट्स में जो विजिबिलिटी है 100% यहाँ पर कवर होने वाली है। टाटा की यहाँ पर लोगो रहता है, ब्रांडिंग यहाँ पर मिल जाएगी और यहीं पर हेलोजन बेस्ड यहाँ पर हेडलैम्प्स आपने को मिल जाएंगे, साथ में टर्न इंडिकेटर्स भी दिए हैं, हैवी मेटेलिक बम्पर यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। और यहाँ पर देख सकते हो आप जो नीचे वाला बम्पर है वो भी बहुत ज़्यादा टाटा ने शुरू से ही हैवी रखा है, उसमें कोई यहाँ पर चेंज नहीं है। रिवर्स इलियट टाइप का यहाँ पर फ्रंट एक्सल मिल जाता है। अगर यहाँ पर गाड़ी के आगे सस्पेंशन की बात करें तो यहाँ पर सेमी इलिप्टिकल सस्पेंशन आगे यहाँ पर अपने को देखने को मिल जाती है। और यहीं पर बात कर लेते हैं हम जो डे कैबिन के साइड व्यू की। साइड में यहाँ पर हॉरिजॉन्टल डोर हैंडल्स मिल जाते हैं, लॉक का यहाँ पर प्रावधान दिया हुआ है। और यहीं पर बात कर लेते हैं हम, काफ़ी अच्छी यहाँ पर टेक्सचर फिनिश यहाँ पर टाटा ने यहाँ पर लगाई हुई है। बोतल होल्डर, यहाँ पर पेपर होल्डर, प्लस यहाँ पर लॉक्स का ऑप्शन यहाँ पर मिल जाता है, एडवाइजरी यहाँ पर मिल जाती है। और दो स्टेप की यहाँ पर इनग्रेस यहाँ पर दी हुई है, आसानी से आप यहाँ पर ऊपर चढ़ सकते हो। मटेरियल बहुत ही ज़्यादा लाजवाब इस्तेमाल किया हुआ है टाटा ने। और रही बात टायर्स की, इस गाड़ी में सबसे ज़्यादा जो मेरे को बात पसंद आई है औरों के मुकाबले यहाँ पर कंपनी ने बेसिक फिटमेंट के तौर पर ये चीज़ नेसेसरी कर दी है। एमआरएफ के यहाँ पर, यहाँ पर देखते हो steel muscle all steel radial tyres आपको यहाँ पर मिलने वाले हैं। उसका जो साइज रहता है 9.00 आर ट्वेंटी रेडियल टायर्स आपको यहाँ पर मिल जाएंगे। साइड पर यहाँ पर इंडिकेटर्स भी आपने को मिल जाएंगे। जो अब बात कर लेते हैं गाड़ी के इंजन के बारे में। 3.3 लीटर का न्यू जनरेशन के साथ BS6 compliant engine अपने को यहाँ पर टाटा कंपनी दे रही है। उसमें जो आपको टॉर्क मिल जाती है वो 390 एन एम न्यूटन मीटर की आपको टॉर्क यहाँ पर दे रही है। 125 किलोवाट की आपको यहाँ पर पावर इस गाड़ी में यहाँ पर मिल जाती है। जो कैबिन अपने को जो ऑप्शन मिलता है वो यहाँ पर पूरी तरह से आप टिल्ट कर सकते हो। मैकेनिकल पार्ट्स हैं वो पूरी तरह से यहाँ पर विजिबल हैं, इंजन पार्ट्स यहाँ पर पूरी तरह विजिबल हैं। कल को सर्विस करवानी है आपने गाड़ी में, अच्छी तरह से आप ऑल राउंड आप यहाँ पर हाथ वगैरह इंजन में लगा सकते हो। और यहीं पर बात कर लेते हैं हम गाड़ी की जो हाई डेक अपने को बॉडी टाटा कंपनी देती है। यहाँ पर हाई डेक बॉडी अपने को मिल जाती है, फुली बिल्ट बॉडी, और पहले दिन से ही आप गाड़ी में लोड भरकर आप गाड़ी सक्सेसफुली रन कर सकते हो। यहाँ पर सेफ्टी गार्ड यहाँ पर अपने को यहाँ पर मिल जाते हैं, प्लस यहाँ पर 12 बोल्ट की एक बैटरी कट ऑफ स्विच के साथ में मिल जाती है। और जो चेसिस की मोटाई है वो सात एम एम की थिकनेस के है, हैवी कंस्ट्रक्शन बिल्ट चेसिस यहाँ पर बनाई हुई है, cross members heavy nut bolt plus riveting construction के साथ बनाई हुई है। यहाँ पर यू क्लैंपिंग काम बॉडी और चेसिस के जॉइंट में, और नीचे यहाँ पर पट्टा भी दिया हुआ है ताकि जो जर्किंग वगैरह में है चेसिस और जो बॉडी है उसकी यहाँ पर अच्छी प्लेसमेंट बनी रहे और ज़्यादा से ज़्यादा लंबे समय तक वो चले। ये आप जो गाड़ी देख रहे हो 22 फीट की गाड़ी की लंबाई है, प्लस यहाँ पर जो कमानी दी हुई है सेमी लिप्टिकल लिप स्प्रिंग्स आपको यहाँ पर पीछे में यहाँ पर मिल जाएगी। नीचे भी यहाँ पर हुक्स का काम और साइड पर भी यहाँ पर हुक्स का काम यहाँ पर अपने को देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर स्पेयर व्हील अपने को कनेक्टर साइड मिल जाता है। और यहीं पर बात कर लेते हैं हम गाड़ी के पीछे के बारे में। टाटा की यहाँ पर ब्रांडिंग रहती है, रिफ्लेक्टिंग टेप यहाँ पर लगी रहती है और हैवी कब्जे यहाँ पर आपको देखने को यहाँ पर मिल जाएंगे। और प्लस जो जो चेसिस है उसकी जो मोटाई है सात एम एम की थिकनेस के साथ, जो पीछे गाड़ी है वो भी यहाँ पर हैवी की हुई है, उसमें रिवर्स पार्किंग बजर यहाँ पर साइडों पे भी दिए हुए हैं, सेंटर में भी दिया हुआ है। और यहाँ पर बैक लाइट्स का ऑप्शन यहाँ पर आपको दोनों साइड मिल जाता है, प्लस हैवी बैक गार्ड यहाँ पर अपने को देखने को मिल जाएगा। एक बार मैं आपको यहाँ पर जो गाड़ी का डाला है वो खोलकर आपको यहाँ पर दिखाता हूँ। काम किया है और यहाँ पर देख सकते हो तो हैवी कब्जे यहाँ पर लगे हुए हैं। तो एक बार आता है जब मैं मटेरियल अपना उतार रहा हूँ, इनग्रेस कर रहा हूँ या आउटग्रेस कर रहा हूँ गाड़ी में से क्रेट वगैरह या कोई बोरे वगैरह, तो यहाँ पर जो कब्जे हैं काफ़ी गाड़ियों में देखा है वो ऊपर लगे होते हैं, तो यहाँ पर बिल्कुल प्लेन है। आपको यहाँ पर माल उतारने और चढ़ाने में कोई यहाँ पर दिक्कत नहीं होने वाली, बहुत ही स्पेशियस बॉडी आपको यहाँ पर मिलने वाली है। काफ़ी ज़्यादा कलर पेंट की क्वालिटी भी यहाँ पर एनपी कलर का यहाँ पर पेंट का इस्तेमाल हुआ हुआ है। यहीं पर बात करते हैं ड्राइवर साइड की। ड्राइवर साइड में यहाँ पर आपको स्टॉपर दिया हुआ है, यहाँ पर देखते हो पहाड़ी रास्तों पर अगर या गाड़ी स्टॉप करना चाहते हो। और यहीं पर बात कर लेते हैं हम गाड़ी में यहाँ पर डीजल टैंक की। 160 लीटर की कैपेसिटी का डीजल टैंक और ये totally metallic based diesel tank है। और 25 लीटर की कैपेसिटी का यहाँ पर अपने को एड ब्लू यूरिया टैंक यहाँ पर अपने को देखने को मिल जाता है। और यहीं पर बात कर लेते हैं हम गाड़ी में यहाँ पर कैबिन के। हॉरिजॉन्टल डोर हैंडल्स के साथ इनग्रेस करना बहुत ज़्यादा आसान है। बहुत ही स्लीक ढंग से सारा कैबिन बनाया हुआ है, पूरा मेटेलिक फिर एर्गोनॉमिकल डिज़ाइन बनाया हुआ है, अंदर से बहुत ही स्लीक बनाया हुआ है और ड्राइवर को ये फटीग नहीं देता। यहाँ पर पेपर होल्डर दिया हुआ है, वाटर होल्डर यहाँ पर मिल जाता है और लॉक वगैरह का ऑप्शन यहाँ पर मिल जाता है। एडवाइजरी, शीशे की एडवाइजरी यहाँ पर दी हुई है। जैसे ही मैं इनग्रेस करता हूँ यहाँ पर दो फुट स्टेप अपने को यहाँ पर मिल जाएंगे। यहाँ से हैंडल्स के साथ मैं आसानी से यहाँ पर इनग्रेस कर सकता हूँ।
क्या होता है, जैसे हम ड्राइवर सीट पर बैठते हैं तो यहाँ पर देखते हो बहुत ही फटीग लेस ड्राइवर सीट है। आपको यहाँ पर थकावट बिल्कुल नहीं होने वाली गाड़ी में। यहाँ पर सस्पेंड फुली सस्पेंडेड सीट है। आप यहाँ पर ड्राइवर सीट आगे पीछे अपने वेट के अकॉर्डिंग और अपनी हाइट के अकॉर्डिंग आप यहाँ पर पीछे आगे पीछे और आसानी से कर सकते हैं। टिल्ट एंड टेलीस्कोपिक हाइट वगैरह आप स्टीयरिंग की भी यहाँ पर सेट कर सकते हैं, उसको लॉक कर सकते हैं। और अंदर में क्या क्या आपको यहाँ पर मिलने वाला है तो वो डिस्कस करते हैं। पंद्रह बारह के कैबिन की बात करें तो सबसे ज़्यादा जो मेरे को चीज़ सबसे ज़्यादा बढ़िया लगी है वो गाड़ी का जो कलर का डैशबोर्ड है, ब्लैक और ग्रेइश कलर के साथ बहुत ही ज़्यादा यूनिक लगता है और आपको ये आंखों को चुभता नहीं है कलर। और जो सीट्स हैं उसका जो क्वालिटी है, चाहे समर सीजन हो चाहे विंटर सीजन हो, आपको यहाँ पर सीट्स बहुत ही अच्छी क्वालिटी की यहाँ पर टाटा कंपनी यहाँ पर बना कर दे रही है। अगर आप हाफ डेक लेते हो या पीछे यहाँ पर हाफ बॉडी बनाते हो तो यहाँ पर पीछे यहाँ पर आप उसको देखने के लिए आसानी से यहाँ पर मिरर्स मिल जाते हैं, स्लाइडिंग मिरर मिल जाता है, वो ऊपर यहाँ पर लाइट्स के कंट्रोल्स यहाँ पर मिल जाते हैं। और जो फैब्रिक है, फाइन टच फैब्रिक यहाँ पर इस्तेमाल किया हुआ है। ड्राइवर की सहूलत के लिए यहाँ पर चार ब्लोअर्स आगे यहाँ पर दिए हुए हैं, एक यहाँ पर यूएसबी फास्ट चार्जर भी आपको यहाँ पर मिल जाता है। और टाटा ने अभी से जो बेस वेरिएंट है उसमें सबसे बढ़िया बात की है कि म्यूजिक सिस्टम टाटा ने अपना खुद का ही दिया है। आपको किसी भी ड्राइवर को अपना यहाँ पर लगाने की म्यूजिक सिस्टम जरूरत नहीं है, टाटा खुद ही ये एज अ बेसिक फिटमेंट अपने को दे रहा है। हैंड ब्रेक बिल्कुल प्रावधान है, जो हैंड ब्रेक का वो सामने दिया हुआ है, ऑन ऑफ यहाँ से कर सकते हो। गियर का मैंने आपको पहले ही बात बताई कि यहाँ पर पांच गियर आगे तरफ और एक रिवर्स गियर अपने को यहाँ पर मिल जाता है। और यहाँ पर ड्राइवर प्लस एक और ड्राइवर यहाँ पर आसानी से यहाँ पर बैठ सकते हैं। और रही बात यहाँ पर सामने यहाँ पर छोटा ग्लव बॉक्स भी दिया हुआ अपने वगैरह, कुछ सामान वगैरह यहाँ पर रख सकते हो। सनवाइजरी अपने को यहाँ पर मिल जाती है। और यहाँ पर जो डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर है, यहाँ पर आपको प्रेशर बार्स यहाँ पर मिल जाएंगे, डीएफ टैंक की जानकारी, 25 लीटर का डीएफ टैंक है। और जो फ्यूल टैंक की जानकारी है, 160 लीटर की कैपेसिटी का फ्यूल टैंक अपने को यहाँ पर मिल जाता है। Kilometre per hour, RPM meter, temperature meter, और यहाँ पर गियर शिफ्ट एडवाइजर भी आपको यहाँ पर मिल जाता है। गाड़ी इतनी समझदार हो चुकी है कि आपको अपने गाड़ी के हिसाब से आप उसमें गियर्स आरपीएम के हिसाब से आप उसमें डाल सकते हो। अगर हम इस गाड़ी के प्राइस टैग की बात करें तो सताईस लाख चालीस हज़ार रुपये की गाड़ी का जो एमआरपी है, डिस्काउंट अभी टाटा कंपनी जो देती है वो चार लाख से लेकर साढ़े पाँच लाख तक डिस्काउंट अलग अलग लोकेशन के हिसाब से वेरिएंट कर सकता है। पचास हज़ार का आपका पेपर्स का खर्चा हो जाता है और पचास हज़ार रुपये की इंश्योरेंस आ जाती है। तो तेईस लाख के आसपास ये गाड़ी आपको ऑन रोड पड़ जाती है। अगर आपको ये गाड़ी की वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। नमस्कार दोस्तों, जय हिंद, वंदे मातरम।